हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आपका फार्मा एजुकेशन के सबसे बड़े digital platform GPAT DISCUSSION CENTER में। जी हाँ दोस्तों, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की सीरीज में हम लोग आ पहुँचे हैं कैप्सूल पार्ट 6 पर। तो चलिए इसमें भी आपके 15 क्वेश्चंस का डिस्कशन कराया जाएगा, उनके पॉसिबल आंसर्स क्या होंगे उन पर भी बात की जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला question. Hydroxy propyl methyl cellulose can be used for as, can be used for या फिर एज डाइलुएंट, सुपर डिसइंटीग्रेंट, लुब्रिकेंट और मेकिंग एम्प्टी कैप्सूल सेल। तो देखिए यहाँ पर बता दें कि आपका हाइड्रोक्सी प्रोपाइल मिथाइल सेलुलोज जो होता है ये एक तरीके से फिल्म फॉर्मर एजेंट होता है। तो डाइलुएंट के जैसे कभी यूज करते नहीं इसको, ना ही सुपर डिसइंटीग्रेंट के जैसे यूज करते हैं, ना ही फ्लो प्रॉपर्टी को प्रमोट करने के लिए या फिर फ्रिक्शन को रिड्यूस करने के लिए एज ए लुब्रिकेंट यूज करते हैं। इसका जो यहाँ पर कैप्सूल में जो कैप्सूल चैप्टर में हम जो बात कर रहे हैं यहाँ पर इसका जो बेसिक पर्पज है, आजकल जिलेटिन के अल्टरनेटिव के तौर पर आपके हाइड्रोक्सी प्रोपाइल मिथाइल सेलुलोज को देखा जा रहा है एचपीएमसी को, क्योंकि जिलेटिन आपके बायोलॉजिकल ओरिजिन से या कह सकते हैं एनिमल ओरिजिन से ऑब्टेन हो, होता है, इसलिए बहुत सारे लोग इसको यूज करने से हिचकिचाते हैं। तो इस प्रॉब्लम को कम करने के लिए, इस प्रॉब्लम को या इस कह सकते हैं जो हमारी, अ, जो एक तरीके से एक्सेप्टेंस, जो ज-, कैप्सूल को एक्सेप्टेंस की जो, अ, लेवल है वो बिल्कुल एकदम से अलग, हम लोग इसको यूज नहीं करते हैं। जो लोग वेजिटेरियन होते हैं तो कैप्सूल, अ, डोजेस फॉर्म को डिस्कार्ड कर देते हैं, बोला कि ये नॉन वेजिटेरियन सोर्स से मिलता है इसलिए इसको यूज नहीं करते। तो इस प्रॉब्लम से निजात पाने के लिए आजकल दूसरे पॉलीमर्स के ऊपर काम चल रहा है, उसमें सबसे ज्यादा पॉपुलरली हाइड्रोक्सी प्रोपाइल मिथाइल सेलुलोज पर काम कर, अ, काम चल रहा है। ये बहुत अच्छा फिल्म फॉर्मर एजेंट है और एक तरीके से जिलेटिन का अल्टरनेटिव है और आने वाले समय में ये जिल एचपीएमसी से बने हुए कैप्सूल्स आपको मिलने लगेंगे। इसकी क्वालिटी क्या होती है, इस कारण इसको आप as a film, as a cell बनाने के लिए सेल मैन्युफैक्चरिंग एजेंट के जैसा यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसकी अच्छी खासी वाटर सॉल्युबिलिटी होती है और, अ, अच्छी खासी टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, जिसके कारण इसको हम as a film former agent use कर सकते हैं एम्प्टी कैप्सूल बनाने के लिए वेजिटेरियन सोर्स के तौर पर। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी। चलिए तो ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पर, जो कि असर्शन रीजन का क्वेश्चन है। Alcoholic preparation should not be filled in the capsule. हमने ये तो सुना था कि एक्वस प्रिपरेशन को फिल नहीं करते, क्या अल्कोहलिक प्रिपरेशन को फिल नहीं करते? रीजन क्या बोल रहे हैं कि alcohol causes of tanning degradation of capsule. जी हाँ, बिल्कुल सही है कि यदि आप अल्कोहल बेस्ड प्रिपरेशन को, alcohol based, pure alcohol based preparation को, एथेनॉल बेस्ड प्रिपरेशन या दूसरे अल्कोहल बेस्ड प्रिपरेशन को आप इसमें फिल करोगे तो ये आपके कैप्सूल सेल का डिग्रेडेशन कॉज करेंगे by the mechanism of tanning. इसके कारण कैप्सूल सेल में, अ, ब्रिटलनेस आ जाती है और कैप्सूल सेल जो आपका फ्रैक्चर हो सकता है, अ, टूट सकता है। तो इसके लिए आपको अल्कोहलिक प्रिपरेशन को यूज करने से आपको अवॉइड करना है, कैप्सूल में अल्कोहलिक बेस्ड प्रिपरेशन यूज नहीं करनी। तो उसके हिसाब से अगर हम देखें तो असर्शन और रीजन दोनों ही करेक्ट हैं, और रीजन जो है आपका रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन है किसका, आपका असर्शन का। इसलिए इस हिसाब से जो आंसर आपके सामने होने वाला है वो आंसर क्या होने वाला है दोस्तों, correct answer A. Yes, correct answer क्या होगा, ए। चलिए ये तो होगा क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड पर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है, which lubricant used for the capsule filling operation. Lubricant मतलब ग्लाइडेंट यहां पर यूज कर रहे हैं जो फ्लो प्रॉपर्टी को प्रमोट करके कैप्सूल फिलिंग को यूनिक, अ, कह सकते हैं यूनिफॉर्म करता है, जिसके कारण बनने वाला कैप्सूल यूनिफॉर्म साइज का होता है, मतलब वेट वेरिएशन नहीं होगा और साथ ही साथ कंटेंट वेरिएशन भी नहीं होगा। तो उसके लिए कौन सा लुब्रिकेंट या कौन सा ग्लाइडेंट यूज करेंगे? Option A sodium starch glycolate, option B cross carmellose, option C cross povidone और ऑप्शन डी मैग्नीशियम स्टीरेट। अगर यहां पर ऑप्शन ए और बी और सी को अगर देखें, ए बी और सी को अगर हम देखें तो यहां पर ए बी सी तीनों ऑप्शन किसके हैं, सुपर डिसइंटीग्रेंट के, ना कि डिस-, अ, ना कि ग्लाइडेंट या लुब्रिकेंट के। यहां पर एकमात्र जो ऑप्शन है डी ऑप्शन मैग्नीशियम स्टीरेट, ये आपका लुब्रिकेंट ग्लाइडेंट का काम करता है, जो फ्लो प्रॉपर्टी को प्रमोट करेगा, फ्लो प्रॉपर्टी को ऑप्टिमाइज करेगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D is the right answer. चलिए करेक्ट आंसर की तरफ चलते हैं। करेक्ट आंसर क्या है, yes D is the right answer. तो ये क्वेश्चन नंबर थर्ड के बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के पास। Coacervation phase separation technique use for, coacervation phase technique किसके लिए यूज करते हैं? कैप्सूल फॉर्मेशन के लिए, लिपोसोम फॉर्मेशन के लिए, माइक्रो कैप्सूल फॉर्मुलेशन के लिए या सस्टेन्ड रिलीज ड्रग प्रोडक्ट बनाने के लिए। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। कोएसर्वेशन फेज सेपरेशन एकमात्र ऐसी टेक्निक है जो कि कहीं और यूज नहीं होती, केवल और केवल माइक्रो इनकैप्सुलेशन बनाने के लिए यूज होती है, मतलब माइक्रो कैप्सूल्स बनाने के लिए यूज होते हैं। माइक्रो कैप्सूल क्या होते हैं? ऐसे डोजेस फॉर्म होते हैं जिनका साइज रेंज, साइज रेंज जो होता है आपका, अगर हम बात करें तो आपका 0.5 माइक्रोन से 5000 माइक्रोन के बीच में होता है। कुछ बुक्स में फाइव, 5 माइक्रोन से फाइव 5000 माइक्रोन भी लिखा हुआ है। तो मतलब 5 माइक्रोन से लेकर 5000 तक के माइक्रोन साइज की प्रिपरेशन होती है। और कोएसर्वेशन फेज सेपरेशन मेथड के अलावा और भी मेथड होती है जिसको हम यूटिलाइज करते हैं इनको, अ, बनाने के लिए, जिसमें आपका spray drying and spray congealing, solvent evaporation method, pan coating method और इसके अलावा आपकी, अ, सेंट्रीफ-, अ, सेंट्रीफ्यूगल हर, अ, अ, सेंट्रीफ्यूगल प्रोसेस होती है और भी बहुत सारी प्रोसेस होती हैं। अ, फ्लूडाइज्ड एयर प्रो-, अ, अ, फ्लूडा एयर सस्पेंशन मेथड होती है या फ्लूडाइज्ड एयर प्रोसेस या वस्टस प्रोसेस होती है, जिसके थ्रू हम कोएसर्वेशन फेज सेपरेशन, अ, जिसके थ्रू हम माइक्रो कैप्सूल्स बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए कोएसर्वेशन फेज सेपरेशन जो मेथड होती है यूनिकली या स्पेसिफिकली, अ, माइक्रो कैप्सूल्स बनाने के लिए हम यूज करते हैं। और कोएसर्वेशन फेज सेपरेशन में मेथड में क्या होता है कि आप लिक्विड और सॉलिड दोनों मटेरियल को क्या कर सकते हो, इसमें इनकैप्सुलेट करा सकते हो। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी।
चलिए नेक्स्ट, चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में देखते हैं क्या है, विस्कोसिटी से लिया गया क्वेश्चन है, ध्यान देते हैं इसको। द रिक्वायर्ड विस्कोसिटी, ध्यान दीजिए क्वेश्चन को, the required viscosity of gelatin used in the manufacturing of soft gelatin capsule. देखिए यहाँ पर विस्कोसिटी किसकी पूछी गई, जिलेटिन की विस्कोसिटी पूछा गया है। देखिए हार्ड जिलेटिन और सॉफ्ट जिलेटिन बनाने के लिए आप सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल सेल या हार्ड जिलेटिन कैप्सूल सेल बनाने के लिए आप आ, कुछ जिलेटिन के स्पेसिफिकेशन होते हैं उनको हम यूटिलाइज करते हैं। जैसे कि आपका ब्लूम स्ट्रेंथ, सुना होगा आपने ब्लूम स्ट्रेंथ के बारे में। तो ब्लूम स्ट्रेंथ आपने देखा होगा हार्ड जिलेटिन कैप्सूल सेल का ब्लूम स्ट्रेंथ हाई होता है और सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल सेल में जो जिलेटिन यूज करते हैं उसका ब्लूम स्ट्रेंथ क्या होता है, लो होता है। तो यहाँ पर ब्लूम स्ट्रेंथ ना पूछकर पूछा गया विस्कोसिटी, किसके बारे में दोस्तों, विस्कोसिटी के बारे में। तो यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा ये ऑप्शंस अगर देखें 25 से 45 सेंटीपोज, 25 से 45 मिलीपोज, 2.5 से 4.4.5 मिलीपोज, 250 से 450 सेंटीपोज, ये बहुत ज्यादा है, ठीक है ना, ये भी बहुत ज्यादा है, ये बहुत कम है अगर हम बात करें, ठीक है, और ये भी बहुत ज्यादा है, तो ए सी और डी ऑप्शन तो हो गए नहीं। यहाँ पर देखिए ए और बी ऑप्शन मिलते जुलते हैं दोनों में अगर देखें, फर्क किसका, यूनिट का। तो यहाँ पर यूनिट हमें याद रखना जरूरी है दोस्तों, यूनिट हमें याद रखना जरूरी है। तो यहाँ पर मिलीपोइज में जो आंसर है, जो मिलीपोइज में फिफ्थ का आंसर क्या होगा, बी, 25 से 45 मिलीपोइज विस्कोसिटी वाला जिलेटिन हम सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल सेल बनाने के लिए हम यूज करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी। यस, राइट आंसर क्या हो जाएगा, B, B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, अच्छा क्वेश्चन है। See the following pair of filling manufacturing principle process method for the hard gelatin capsule, rotary and soft gelatin capsule, rotary die process, plate process, bubble method, aquagel method, auger fill principle, vibrator fill principle, piston pump principle and punch method. तो दोस्तों यहाँ पर पूछा गया कि इनमें से कौन सा इक्विपमेंट सॉफ्ट जिलेटिन के लिए यूटिलाइज करते हैं, कौन सा हार्ड के लिए यूटिलाइज करते हैं। रोटरी डाई प्रोसेस और प्लेट प्रोसेस दोनों के दोनों किसके लिए, सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल के लिए यूज करते हैं। बबल मेथड और एक्वाजेल मेथड भी सॉफ्ट जिलेटिन के लिए यूज की जाती है। ऑगर फिल प्रिंसिपल और वाइब्रेटर फिल प्रिंसिपल ये दोनों हार्ड जिलेटिन कैप्सूल की फिलिंग मेथड है। पिस्टन पंप प्रिंसिपल और पंच मेथड ये भी हार्ड जिलेटिन कैप्सूल सेल की फिलिंग मेथड है। चलिए अब तो यहाँ पर ये तो क्लियर होगा पीक्यू जो मेथड है वो सॉफ्ट जिलेटिन के लिए है और आरएस पीक्यू किसके लिए, सॉफ्ट जिलेटिन के लिए और आरएस हार्ड जिलेटिन के लिए। चलिए ऑप्शन चेक करते हैं, पीक्यू किसके लिए, PQ are used for the soft gelatin capsule, yes, और R and S used for the hard gelatin capsule, किसके लिए, हार्ड जिलेटिन कैप्सूल। तो उसके हिसाब से आंसर क्या हो जाएगा, D, D is the right answer. चलिए चेक करते हैं आंसर डी, यहाँ बिल्कुल राइट आंसर डी है। चलिए एक और बड़ा क्वेश्चन पीक्यूआरएस वाला, इसमें भी बहुत बड़ा आपको दिख रहा होगा, लेकिन हम बेसिक चीज देखेंगे यहाँ पर क्या होता है। तो चलिए read the following instrument used in the capsuling carefully. Irbicca key, Rotoway, Mecophar and MG two, Lillie Park and Hofheiser. तो इरविका की जो इंस्ट्रूमेंट हो, जो इक्विपमेंट होता है वो डीडस्टिंग और पॉलिशिंग के लिए यूज करते हैं। किसके लिए? डीडस्टिंग और पॉलिशिंग के लिए यूज करते हैं। और रोटोवे यहाँ पर कैप्सूल वेइंग मशीन होती है। Mecophar MG two, Lillie Park device and Hofheiser आपकी कैप्सूल फिलिंग मशीन है। ये कैसी है? फिलिंग मशीन है। तो चलिए पी और क्यू जो है वो अलग-अलग हैं। पी किसके लिए है? P Q, P and Q are used for the dedusting of hard gelatin capsule और डिटरमाइन, रोटोवे मतलब determine the weight of the capsules respectively. तो ये तो भी हो सकता है। While R and S are used for the filling of hard gelatin capsule. तो जी हाँ, ये हमें बी मिल गया, लेकिन उससे पहले बी तो करेक्ट है, उससे पहले हम देखते हैं कि ए ऑप्शन में क्या खराबी, क्यों गलत है। ये ऑप्शन बोल रहा है कि पी एंड क्यू, ठीक है, P and R, P and R, देखिए आर बोला गया, आर तो जबकि आपका क्या है, आ, आपका किसके लिए यूज करते हैं, फिलिंग के लिए यूज करते हैं। यहाँ पर आर को किसके लिए बोला गया है, वेट, कैप्सूल के वेट को मेजर करने के लिए बोला गया है। और आपका क्यू को, क्यू को आपको फिलिंग के लिए बोला गया है, जो कि गलत है। यहाँ पर सी ऑप्शन पर चलते हैं, P and Q are use for dedusting determine the weight, ये तो सही है, लेकिन आर एल, लेकिन यहाँ पर ये उल्टा दिया, इरिस्पेक्टिवली कर दिया, उल्टा कर दिया, मतलब पी का मतलब क्या होगा, determine the weight of capsule, मतलब इरविका की कैप्सूल के वेट को डिटरमाइन करने के लिए यूज करते हैं, और जो आपका क्यू है डिडस्टिंग के लिए यूज करते हैं, तो ये ऑप्शन कैंसिल हो गया। अब डी पर आते हैं, R and S are used for the dedusting of hard gelatin capsule, ठीक है, कौन सा, आर और एस, इनको बोला गया है, ये इसको बोला गया है डीडस्टिंग के लिए और इसको कैप्सूल वेइंग के लिए, जो गलत है पूरी तरह से। ये तो आपकी कैप्सूल की फिलिंग की मशीन्स हैं। तो यहाँ पर निर्विवाद रूप से जो आंसर होगा वो क्या होगा, आपका ए आंसर होगा। क्या होगा दोस्तों, आपका ए आंसर होगा। A is the right answer, sorry A नहीं बी होगा, सॉरी ए तो रॉन्ग होगा, ए भी रॉन्ग है, सी भी रॉन्ग है और डी भी रॉन्ग है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, B Bombay, B is the correct answer. Possible description मैंने आपको बता दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर, ये आंसर हो गया B. Question number eight, addition of titanium dioxide, addition of titanium dioxide. चलिए टाइटेनियम डाइऑक्साइड का नाम आते ही आपकी आँखें चौंक जाती हैं, चमक जाती हैं। Titanium dioxide to alter the viscosity, to increase the cohesive strength, to make the capsule opaque, none of the above. तो ये टाइटेनियम डाइऑक्साइड होता है वो क्या होता है आपका, ओपेसिफाइंग एजेंट होता है। कैसा होता है दोस्तों, ओपेसिफाइंग एजेंट होता है। ओपेसिफाइंग का काम, ओपेसिफायर का काम करता है। ओपेसिफायर क्या होते हैं, वह सब्सटेंसेस होते हैं जो इफेक्ट, जो इफेक्ट ऑफ लाइट, लाइट के इफेक्ट को कंसील करते हैं और हमारे प्रोडक्ट को, प्रोडक्ट को प्रोटेक्ट करते हैं किससे, लाइट से। तो मतलब ओपेसिटी प्रोवाइड करता है, तो मतलब कैप्सूल सेल को ओपेक बनाने का काम करता है कौन, टाइटेनियम डाइऑक्साइड। तो करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा, C is the correct answer. चलिए हम लोग चेक करते हैं करेक्ट आंसर क्या होगा। Yes, C is the right answer.
चलिए देख लेते हैं, सी राइट आंसर है, बिल्कुल है right answer, to make the capsule opaque. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, which of the following is not true regarding the hard gelatin capsule. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए नॉट ट्रू छांटना है। Can be safely use to administer extremely soluble material such as KCl, KBr, ammonium chloride. देखिए KCl, KBr जो होती है सॉल्ट टाइप की ड्रग होती है, और यदि आप इनको कैप्सूल में फिल करोगे तो जब ये रिलीज होंगे तो क्या कर सकते हैं, आपका इरिटेशन कॉज करते हैं। तो ये तो बिल्कुल इनकरेक्ट हो गया, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ सेफली, अन-, ये सेफ नहीं होती, ये प्रॉब्लम क्रिएट करती, तो ये तो हो जा-, हो जाएगा इनकरेक्ट, ये होगा incorrect. Efflorescent material filled may cause the capsule shell to soften. Efflorescent material क्या होते हैं, ये आपका मॉइस्चर रिलीज करते हैं। क्या करते हैं, मॉइस्चर रिलीज करते हैं। और अगर मॉइस्चर रिलीज करेंगे तो आपके कैप्सूल सेल, जैसे कि हार्ड जिलेटिन कैप्सूल सेल के बारे में बात करें, इसका मॉइस्चर कंटेंट कितना होता है, 13 टू 16%। और जब मोर देन 16% हो जाता है मॉइस्चर कंटेंट, जो कौन रिलीज कर रहा है आपका ई फ्लोरोसेंट मटेरियल, इसके कारण कैप्सूल कैसा हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है, ठीक, ये करेक्ट हो गया। Deliquescent powder may dry the capsule shell to extreme brittleness. Deliquescent material क्या क्या होते हैं, ऐसे मटेरियल होते हैं जो कैप्सूल शेल से मॉइस्चर को एब्सॉर्ब करके कैप्सूल सेल को ब्रिटल कर देते हैं, क्योंकि कैप्सूल सेल की मॉइस्चर जब लेस देन 30% से 13% से कम हो जाती, लेस देन 13% हो जाती है, तो इस केस में कैप्सूल कैसा हो जाता है, ब्रिटल हो जाता है। कैसा हो जाता है दोस्तों, ब्रिटल। तो ये ऑप्शन भी क्या हो गया, करेक्ट। तो ऑल ऑफ द अबव तो होना नहीं है, फिर ये करेक्ट और ये इनकरेक्ट है। हमें पूछा है नॉट ट्रू, इनकरेक्ट कौन सा है, तो इनमें से A is the right answer. ये क्या हो जाएगा दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा ए। चलिए तो ये क्या है हमारे पास, राइट आंसर है। चलिए चेक करते हैं क्या हो रहा है correct answer. Yes, A is the right answer. Question number 10 पर आते हैं। Hard gelatin capsule shell can be manufactured by, hard gelatin capsule shell, shell के बारे में बोल रहा है, stainless steel mould pin method, centrifugal casting method, both A and B and aquagel method. Aquagel method आपकी अगर बात करें तो आपके पाउडर फिलिंग मेथड है सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल में, तो एक्वाजेल तो होगा नहीं। तो यहाँ पर दो ऑप्शंस हैं आपके पास, stainless steel mould pin method और सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग मेथड। तो करेक्ट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, C, both A and B. चलिए आंसर देखते हैं, या C is the right answer. Question number 11, Jansi equipment is use to fill. Filling equipment होता है जो कैप्सूल अ, कैप्सूल की फिलिंग में यूटिलाइज करते हैं। किस टाइप के मटेरियल को फिल कर, करते हैं, कर, कर सकते हैं इसके थ्रू, पाउडर, पेस्ट, पैलेट्स और इसके अलावा भी लिक्विड मटेरियल, पेस्ट मटेरियल और भी सब्सटेंसेस होते हैं उनको भी फिल कर सकते हैं इस इंस्ट्रूमेंट के थ्रू जानसी। तो यहाँ पर दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि जानसी इक्विपमेंट पाउडर के लिए, पैलेट्स के लिए और पेस्ट के लिए, सब मटेरियल के फिलिंग के लिए यूज करते हैं, इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, D, all of the above.
Yes. Question number 12, in which of the following micro encapsulation process does the core material is not a liquid? Yes, तो यहाँ पर बात करते हैं हम डिफरेंट टाइप की मेथड्स के बारे में। कोई सर, जो आपकी जो मेथड्स होती है माइक्रो इनकैप्सुलेशन की, इसमें coacervation phase separation method, air suspension method, multi orifice centrifugal method, solvent evaporation method, spray drying and spray congealing method, polymerization method, और भी बहुत सारी मेथड्स होती हैं जिनको हम माइक्रो कैप्सूल बनाने के लिए यूटिलाइज करते हैं। लेकिन इनमें से दो मेथड ऐसी होती हैं जो केवल सॉलिड मटेरियल को इनकैप्सुलेट करने के लिए यूज की जाती है। बाद बाकी मेथड जो होती है वो सॉलिड और लिक्विड दोनों टाइप के ड्रग मटेरियल को इनकैप्सुलेट करने के लिए हम यूटिलाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो करेक्ट आंसर है वो है air suspension method. Air suspension के अलावा पैन कोटिंग मेथड होती है, उसके थ्रू, उसके थ्रू भी केवल और केवल सॉलिड मटेरियल को हम इनकैप्सुलेट करा सकते हैं। इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, B is the right answer, air suspension method. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ गए, क्वेश्चन नंबर 13 पर। Micro encapsulation by coacervation phase separation involve, option A formation of the three immiscible chemical phases, option B deposition of coating, option C rigidization of coating और option D all of the above. देखिए दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा माइ-, मा-, माइक्रो इनकैप्सुलेशन बनाने के लिए कोसर्वेशन फेज सेपरेशन मेथड हम यूटिलाइज करते हैं और उसमें सबसे पहले, सबसे पहले क्या होता है, थ्री इमिसिबल फेजेस डेवलप होती हैं। एक लिक्विड मैन्युफैक्चरिंग व्हीकल फेज, दूसरा पॉलीमेरिक फेज और तीसरा कोर मटेरियल फेज जो ड्रग होती है। तो जो पॉलीमेरिक फेज होती है वो डिसॉल्व रहती है किसमें, आपके लिक्विड मैन्युफैक्चरिंग व्हीकल फेज में। किसमें, लिक्विड मैन्युफैक्चरिंग व्हीकल फेज जो सॉल्वेंट में। तो इसको हमें इनडिसॉल्व स्टेट में लेकर आने के लिए डिफरेंट टाइप के मेजर करने पड़ सक-, कर-, करने पड़ते हैं, जैसे addition of salt, polymer polymer incompatibility, uh, change in the temperature, uh, polymer polymer interaction, इस तरी-, इन, इस तरीके से हमें कुछ मेजर करने पड़ते हैं जिसके थ्रू क्या होता है उसकी सॉल्युबिलिटी पॉलीमर्स, अ, कैसे कह सकते हैं प्रेसिपिटेट आउट होता है किससे, आपके लिक्विड मैन्युफैक्चरिंग व्हीकल फेज से। तो आपका थ्री इमिसिबल, अ, थ्री इमिसिबल, अ, कह सकते हैं कि केमिकल फेजेस डेवलप हो जाती है। तो ए ऑप्शन तो करेक्ट है। उसके बाद नेक्स्ट फेज में जो पॉलीमर जो इमिसिबल स्टेट में आया वो आपका ड्रॉपलेट जो होती है, या कह सकते हैं कि आपका कोर मटेरियल है उसके चारों तरफ क्या हो जाती है, डिपोजिट होना शुरू हो जाती है। क्या हो जाती है, डिपोजिट होना शुरू हो जाती है। तो बी ऑप्शन भी करेक्ट है। और लास्ट में डिपोजिशन के बाद प्रॉपर व्यवस्थित होती है और रिजिडाइजेशन होता है, उसका प्रॉपर फिल्म बनती है, तो उसको बोलते हैं रिजिडाइजिंग ऑफ कोटिंग। जो पॉलीमर जो डिपोजिट हुए वो रिजिड होना शुरू हो गए, तो क-, अ, सी भी सही है। तो ए बी सी, सबसे पहले ए होगा फिर बी होगा फिर सी होगा, तो मतलब करेक्ट आंसर क्या होगा, डी होगा। तो D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। असर सर रीजन से लिया गया क्वेश्चन है। Sodium chloride should not be filled in the capsule because sodium chloride is hygroscopic as it absorb moisture it soften the cell. तो चलिए यहाँ पर थोड़ा सा बात करते हैं कि अगर मान लीजिए मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है तो उस केस में क्या होगा।
तो दोस्तों ये आपका सोडियम क्लोराइड यदि आपने कैप्सूल मटेरियल फिल किया है और ये मॉइस्चर अब्सॉर्ब किया एटमॉस्फेयर से, तो उस केस में देखिए यहाँ पर क्लियर नहीं है कि कहाँ से मॉइस्चर अब्सॉर्ब कर रहा है। यदि एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर अब्सॉर्ब करेगा तो ये क्या हो जाएगा, आ, कैसा वेटेड हो जाएगा, और वेटेड अगर होगा तो ये वेटिंग जो, जो कह सकते हैं जो मॉइस्चर जो ऑब्जर्व किया है वो आपके कैप्सूल सेल को सॉफ्ट कर देगा डेफिनेटली। लेकिन यदि आपने ये सोडियम क्लोराइड को आपने फिल किया और ये कैप्सूल सेल से, कैप्सूल सेल से अगर मटेरियल को एब्जॉर्ब, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करेगा तो कैप्सूल सेल को ब्रिटल कर देगा। तो यदि हम यहाँ पर देखें, यदि मॉइस्चर के हिसाब से, एटमॉस्फेयर के हिसाब से बात करें कि सोडियम क्लोराइड एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर रहा है, तो उस केस में असर्शन और रीजन दोनों ही करेक्ट हैं और रीजन असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, तो उसके हिसाब से आंसर क्या हो जाएगा, A is the right answer. और यदि इसमें थोड़ा सा डिटेल होता तो हम बी भी लगा सकते थे, ठीक है, बी तो हम आ, लगा सकते हैं, इस कैप्सूल बी इस केस में नहीं लगा सकते, बी तो गलत ही हो जाता, रीजन गलत हो जाता, क्यों नहीं फिल कर सकते। लेकिन यहाँ पर अगर बात की गई है कि हाइग्रोस्कोपिक नेचर का, तो उसके हिसाब से आंसर सही हो जाएगा। चलिए आज के इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन और capsule previous year question series का last question, which of the following is treated with 10% lime of 6 to 12% week to prepare gelatin. तो लाइम मतलब एल्कलाइन, तो एल्कलाइन जो, जो एल्कलाइन जो सब्सटेंस होते हैं उससे हम किस टाइप का जिलेटिन बनाते हैं, जब, जब, जब जिलेटिन प्रिपेयर करते हैं तो प्रिकर्सर रहते हैं तो उसको एसिड से ट्रीट करते हैं या फिर एल्कलाइन मीडियम से ट्रीटेड करते हैं। तो यहाँ पर एल्कलाइन अगर मीडियम एल्कलाइन से अगर ट्रीट कर रहे हो, ये आपका एल्कलाइन है, टेन, लाइम कैसा होता है, एल्कलाइन नेचर का होता है, तो उस केस में अगर हम बात करें तो कौन सा, कौन सा कैप्सूल बनता है, type B gelatin capsule shell बनता है। कौन सा कैप्सूल सेल, कौन सा जिलेटिन बनता है, type B gelatin, type B gelatin या फार्माजेल बी प्रोड्यूस होता है। टाइप ए किससे प्रोड्यूस होता है, जब प्रिकर्सर को एसिड से ट्रीट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए अगर आप सोचें थोड़ा सा तो टाइप बी जो ऑब्टेन होता है, टाइप बी जो ऑब्टेन होता है दो सोर्स से ऑब्टेन होता है, बोन से ऑब्टेन होता है और काफ स्किन से ऑब्टेन होता है। तो पॉर्क स्किन तो होगा नहीं आंसर, पॉर्क स्किन से टाइप ए ऑब्टेन होता है, तो D all of the above नहीं होगा। अब ए और बी में से होता है। जब बोन हम, जब bone as a precursor use करते हैं तो बोन को एल्कलाइन से ट्रीट करने से पहले हमें एसिड से ट्रीट कर, किया जाता है, तब जाके हम लाइम से ट्रीट करते हैं। तो यहाँ पर बोन भी नहीं होगा, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, काफ स्किन। काफ स्किन को सीधे सीधे हम 10% लाइम से 6 टू 12 वीक्स के लिए हम ट्रीट करते हैं, तब जाकर हमें टाइप बी जिलेटिन हमें ऑब्टेन होता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए। चलिए दोस्तों, तो ये थे कैप्सूल्स के प्रीवियस ईयर के, प्रीवियस ईयर्स के एमसीक्यूज डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे गए थे, GPAT, GATE, NIPER, drug inspector और pharmacist एग्जाम में।
आई होप आप लोगों ने इस सीरीज से कैप्सूल्स के लगभग लगभग सारे कंसेप्ट क्लियर कर लिए होंगे और डेफिनेटली मुझे लगता है क्लियर हो गए होंगे, क्योंकि इसमें हर टाइप का क्वेश्चन आपके लिए डिस्कस किया गया, कराया गया। और करीब करीब मान के चलिए इसमें 90 क्वेश्चंस कैप्सूल जैसे छोटे चैप्टर से, capsule and micro encapsulation chapter से बहुत 90 क्वेश्चन इससे आपको डिस्कस कराए गए, कराए गए। तो डेफिनेटली आपके आने वाले एग्जाम्स में इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन अगर आता है तो कहीं ना कहीं आपको इसमें हेल्प होगी। तो चलिए दोस्तों, इसी तरीके से हमसे जुड़े रहिए, बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए ये series P Y Q series, previous years questions की सीरीज। चलिए नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। Thank you so much, take care, bye bye.